आज है चे अगस्त दो हजार इक्यस मुर्ली का सब्सक्राइब मीठे बच्चे रोज अपने आप से पूछो कि मैं आत्मा कितना शुद्ध बना हूँ जुतना शुद्ध बनेंगे उतना खुशी रहेगी सेवा करने का उमंग आएगा प्रश्न हीरे जैसा श्रेष्ट बनने का पुर्शार्थ क्या है? उत्तर देही अभीमानी बनो शरीर में जरा भी मोह ना रहे। फिकर से फारिक हो एक बाबा की याग में रहो यही श्रेष्ट पुर्शार्थ हीरे जैसा बना देगा अगर देह अभीमान है तो समझो अवस्था कच्ची है बाबा से दूर हो तुम्हें इस शरीर की संभाल भी करनी है क्योंकि इस शरीर में रहते कर्मातीत अवस्था को पाना है धारना के लिए मुख्य सार पहला बाब समान मिर एहंकारी बनना है इस शरीर की संभाल करते हुए शिव बाबा को याद करना है रुहानी सर्विस में बाब का मददकार बनना है दूसरा अंदर में कोई भी भूत को रहने नहीं देना है कभी किसी पर क्रोध नहीं करना है सबसे बहुत प्यार से चलना है मात पिता को फॉलो कर तक्त नशीन बनना है बर्दान सहन शक्ती की विशेष्टा द्वारा दूसरे के संसकारों को परिवर्तन करने वाले द्रिण संकल पुधारी भव जैसे ब्रह्मा बाप ने ज्यानी और अज्यानी आत्माओं द्वारा इंसल्ट सहन कर उसे परिवर्तन किया तो फॉलो फादर करो इसके लिए अपने संकल्पों में सिरफ द्रिणता को धारन करो यह नहीं सोचो कि कहां तक होगा सिरफ थोड़ा पहले लगता है कैसे होगा कहां तक सहन करेंगे लेकिन अगर आपके लिए कोई कुछ बोलता भी है तो आप चुप रहो सहन कर लो तो वह भी बदल जाएगा सिरफ दिल शिकस्त नहीं बनो स्लोगन संगम पर सहन कर लेना जुक जाना यही सबसे बड़ी महानता है ओम शांती स्लोगन स्लोगन